कि नमस्कार आप देख रहें इंडियन प्राइम न्यूज और मैं आपके साथ विजाया दो तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर क्यों कोरोना वारस महामारी के बीज दक्षिणी भरत के समुद्री इलाकों पर चक्रवाती तुफान तौकते को लेकर कई राजियों में हाई अलर्ट चारी कर दिया गया है गोवा पे तबाही मचाने के बादे तौफान अब महारास करना तक में तबाही मचा रहा है इसके बाद या गुजडात के तरफ चला जाएगा बौसम विभागरे जानकारी देती हुए कहा कि आज शाब तक या चक्रवाती तौफान गुजडात के तड़ से टकराएगा और 18 माई की सुभा पोर बंदर और भावनगर से जिले से होकर गुजड़ेगा जी आपको बता दे वही दूसी तरफ माराज के 30 लाकुई से अब तक 12,000 से जादा लोगों को दूसी जगा पर भेज दिया गया है वही तौफान के चलते मुख्य मंत्री उधर ठाकरी लागातार इस्तथी पर नजर बनाए हुए हैं मौसम विभाग की तरफ से मुबई ठाड़े और पाल खर जैसे जिलो में औरंज अलर्ट चारी कर दिया गया है तो दूसी तरफ राइगर जिले में रेड अलर्ट खोशित कर दिया गया है इस तुफान के चलते उतर पदेश के कई राज्यों भी प्रभावित हो सकते हैं दिल्ली में भी बादल चाय हुए हैं तो वही राजस्थान के कोटा में मौसम का मिज़ास बदननी चा रहा है इसके अलावा हरियाना में भी कई लापों में थूप कायब है मौसम विभाग ने कहा कि पूरो मध्य अरब सागर की उपर बना अत्यतिक पीशन चक्रवाती तुफान तौकते पिछले 6 घंटों के दौरान लगभग 20 किलो मिटर पती घंटे की गती से उत्तर उत्तर पश्यम की ओर बढ़ रहा है अब ये विक्राल चक्रवाती तुफान में तब्दिल हो गया है जानकारी के लिए बता दी कनाटक में इस चक्रवाती तुफान के चलती 8 लोगों की मौत भी हो चुकी है केरल गुवा और कनाटक के तटी लाकों में रवीवार को तबाही मचाने के बाद अब ये तुफान गुजरात की और बढ़ किया है आसोंपार को ये मुंबाई के तटी लाकों पर अपना कहर बरसा रहा है कनाटक में इस सुफान की चपेट में आने से 8 लोगों की मौत भी हो गई है तो वहीं कई घरों को भारी नुकसान भी हुआ है तेज हवा के चलने से बिजली के खंबे और पेड उखड़ गई है ग्रोरिपोर्च आईपियन प्रोर आईपियन